जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे tally ERP 9 में automatic billing कैसे बनाते हैं, जिसमें आपको ना सी जी एस टी यूज़ करना है, ना एस जी एस टी यूज़ करना है, ना ही आपको अमाउंट के लिए कोई भी रेट डालनी है, बस सिर्फ नेम ऑफ आइटम डालना है और कितने क्वांटिटी कोई परचेज या सेल्स कर रहा है बस वो डालना है। बाद बाकी round off, C G S T, S G S T, amount सारे कैलकुलेशन ऑटोमेटिक होंगे। दोस्तों इस डिज़ाइन को बनाने के लिए थोड़ा वक्त तो लगेगा, लेकिन अगर ये डिज़ाइन अपने tally में आप बना लेते हैं तो आपका tally का स्पीड टेन एक्स ग्रो हो जाएगा। आपको कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है। जब भी आप ट्रांजैक्शन करेंगे सिर्फ नेम ऑफ प्रोडक्ट डालेंगे, नंबर ऑफ क्वांटिटी डालेंगे, बाद बाकी सारे काम ऑटोमेटिक हो जाएंगे। तो दोस्तों वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग है और बहुत यूज़फुल है अगर आप tally यूज़ करते हैं। चलिए एक एक करके हम सीखते हैं इसे। सबसे पहले तो क्रिएट में जाएंगे और बिल्कुल फ्रेश तरीके से एक कंपनी बना लेते हैं एस डी पी के नाम से। इंटर कर लेते हैं, कंट्री इंडिया और स्टेट बिहार, और इसे हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। कंपनी ऑलरेडी आपके पास भी होगी, कोई दिक्कत नहीं, आप उसे ओपन कर लें। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह के इंटरफेस में आपकी tally दिखेगी। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे पहले जीएसटी पे वर्क करना है, तो जीएसटी को यस कर लेंगे। इसके लिए कीबोर्ड का एफ इलेवन प्रेस करेंगे, टैक्सेशन स्टेटरी टैक्सेशन पे जाएंगे, इंटर करेंगे। यहाँ से जीएसटी को यस करेंगे, डिटेल्स को यस करेंगे, स्टेट बाय डिफ़ॉल्ट आपका ले लेगा। जीएसटी नंबर आप जो आपका जीएसटी नंबर है यहाँ पे पुट कर लेंगे और इंटर करके इसे एक्सेप्ट कर लेंगे, और कोई चेंजिंग नहीं करनी है। फिर इंटर करेंगे और इसे फाइनल एक्सेप्ट दे देंगे। अब जीएसटी आपकी कंपनी में यस हो गई। एस्केप से चले जाएंगे गेटवे ऑफ tally में। ऑटोमेटिक परचेज और सेल प्राइस लेने के लिए हमें स्टैंडर्ड रेट को यस करना होगा। इसके लिए एफ ट्वेल्व करना है, ट्वेल्व। उसके बाद जाना एक्ट इन्वेंट्री इन्फो में इंटर करना है। Enable standard rate for stock item, अगर ये बाय डिफ़ॉल्ट यस है आपके कंप्यूटर में तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर यस नहीं है तो आप इसे यस कर लें। यस करने के बाद इंटर करें और इसे आप एक्सेप्ट कर लें। दो ऑप्शन हो गए। बाद बाकी वर्क करने के लिए हमें लेज़र की ज़रूरत पड़ेगी, तो लेज़र में जाने के लिए हम जाएंगे अकाउंट्स इन्फो में, लेज़र में और क्रिएट करेंगे। पहला लेज़र हम परचेज के नाम से बना लेते हैं। परचेज का लेजर परचेज अकाउंट में जाता है तो परचेज अकाउंट में डालेंगे। Type inventory value are affected yes रखेंगे। Type of ledger not applicable. GST को हम अप्लीकेबल रखेंगे, डिटेल्स को नो रखेंगे, सप्लाई में गुड्स रखेंगे और इसे एक्सेप्ट कर लेंगे। एक लेजर हम बनाएंगे सेल्स का, अंडर जाएगा सेल्स अकाउंट में, enter. Inventory value affected yes, type of ledger not applicable, GST applicable, details no, service goods और एक्सेप्ट। दो लेजर हो गए। एक लेजर बना लेते हैं राउंड ऑफ, O double F, इसे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में डाल लेते हैं। नो जीएसटी भी नॉट अप्लीकेबल होगा क्योंकि राउंड ऑफ में जीएसटी की कोई ज़रूरत नहीं है और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। नॉट अप्लीकेबल जीएसटी को कर लीजिएगा एक्सेप्ट। तीसरा लेजर किसी पार्टी का बनाएंगे जिससे हम परचेस करेंगे, तो परचेस करने के लिए ए जे ए वाई अजय के लिए बना लेते हैं, अजय का लेजर। अंडर जाएगा सन्डी क्रेडिटर में, बिल बाय बिल को यस रखते हुए इसे हम इंटर करके एक्सेप्ट कर लेंगे। उसके बाद एक हम लेजर बना लेते हैं यहाँ पे सोनू का, जिससे हम सामान को बेचेंगे, तो इसे हम डाल लेते हैं सन्डी डेटर्स में, इंटर कर लेते हैं, बिल बाय बिल को यस रखते हुए इसे भी एक्सेप्ट कर लेते हैं और कुछ नहीं डालना आपको, इंटर और एक्सेप्ट। तो समथिंग लेजर आपके सारे हो चुके हैं। अब हम एस्केप से बैक जाएंगे। अब कौन से प्रोडक्ट आपको सेल्स या फिर परचेज करने हैं उसके लिए इन्वेंट्री इन्फो का काम करेंगे। तो इन्वेंट्री इन्फो में जाना है, पहले आपको यूनिट्स ऑफ मेजर में जाना है, क्रिएट करना है। तो पीस पे काम करने वाले हैं इसलिए हम पीसीएस को यहाँ पे बना लेते हैं यूनिट्स। इंटर करते हैं, पूरा नाम पी आई सी एस। यहाँ पे यूनिक कोड में हम पीसीएस को सेलेक्ट कर लेते हैं, number of decimal palace zero रहेगा और इसे हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। एस्केप से बैक जाएंगे, बैक जाने के बाद स्टॉक ग्रुप में जाते हैं और एक ग्रुप बना लेते हैं। मान लिया जाए हम यहाँ ग्रुप बना लेते हैं कंप्यूटर के नाम से। अंडर प्राइमरी में ग्रुप हमेशा प्राइमरी में ही डालिएगा, चाहे जो भी ग्रुप बनाए, जिस ग्रुप से रिलेटेड आप काम करें। एक्सेप्ट कर लेंगे, एस्केप से बैक जाएंगे। अब लास्ट में बनाएंगे स्टॉक आइटम और क्रिएट करेंगे। एक बना लेते हैं माउस, अंडर कंप्यूटर में डाल करके यूनिट पीस डाल लेते हैं। स्टैंडर्ड रेट को हम यहाँ से यस रखेंगे। यस करने के बाद इस डेट से हम इसका प्राइस चेंज करना चाहते हैं। ये कॉस्ट प्राइस होता है यानी परचेज प्राइस, कि सामान हम खरीदे थे तो मुझे कितना पैसा लगा और सामान हम बेचेंगे तो मुझे कितना पैसा लेना है। तो इस डेट को अगर मान लिया जाए सामान हम खरीद रहे हैं तो पाँच सौ रुपया लग रहा है, चाहे हम इसे डेसिमल में भी दे सकते हैं। चलिए हम माउस को नॉर्मली रख लेते हैं और सेल्स हम करना चाहते हैं इसे नाइन हंड्रेड में, इंटर कर लेते हैं और जीएसटी को अप्लीकेबल रखेंगे। डिटेल्स को हम यहाँ से यस करेंगे, डिस्क्रिप्शन में टाइप करेंगे गुड्स, एचएसएन कोड जो भी माउस का होगा वो प्रोडक्ट का डाल लेंगे। Calculation type on value, taxability में हम यहाँ से टैक्सेबल लेंगे। रिवर्स चार्ज अप्लीकेबल नो रहेगा, इनपुट क्रेडिट भी नो रहेगा, दोनों ऑप्शन। परसेंटेज हम इसमें बारह परसेंट टैक्स काट रहे हैं और इसे हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो ये माउस का वर्क हो जाता है। अब दूसरी बात आती है, एक ले लेते हैं हम यहाँ पे K E Y B O R D keyboard. Under हम इसे कंप्यूटर में ही डालते हैं, यूनिट पीस हो जाएगा। स्टैंडर्ड रेट को यस करना है। इसका कॉस्ट प्राइस पड़ा है एट हंड्रेड, थोड़ा सा हम इसे डेसिमल में ले लेते हैं, eight hundred point eight zero eight point two three और इसे हम सेल्स करेंगे nine zero nine point two five के रेट में। इंटर करेंगे, मतलब ये डेसिमल में आया है इसका अमाउंट, तो हम इसे इंटर करके एक्सेप्ट कर लेते हैं। जीएसटी एप्लीकेबल डिटेल्स को हम करेंगे यस।
Description goods, H S N number, on value, taxability में टैक्सेबल और परसेंटेज ट्वेल्व, इंटर और एक्सेप्ट। तो ये मेरे पास दो प्रोडक्ट हो गए जिसमें हम स्टैंडर्ड रेट के थ्रू ऑटोमेटिक रेट सेट कर दिया है। अब हम एस्केप से जाएंगे बैक। अब मुझे जीएसटी पे और राउंड ऑफ पे वर्क करने के लिए हमें क्या करना है, अकाउंट्स इन्फो में जाना है, वाउचर टाइप में जाना है, अल्टर में जाना है, परचेज को सेलेक्ट करना है। परचेज सेलेक्ट करने के बाद इंटर करके नीचे आना है और यहाँ पे आपको नेम ऑफ क्लास का एक ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ लिखना है R O U N D O double F round off. Enter करेंगे तो ये क्लास राउंड ऑफ का खुल जाएगा। अब आपको यहाँ पे एंड ऑफ लिस्ट डालना है, एंड ऑफ लिस्ट डालना है। यहाँ पे परचेज का लेजर आ जाएगा, alter class no, percentage hundred automatic रहेगा। यहाँ पे आपको क्या करना है, ये पहले डालना है राउंड ऑफ को, टोटल अमाउंट राउंडिंग को सेलेक्ट करना है यहाँ से कैलकुलेशन मेथड से, यहाँ से नॉर्मल राउंडिंग को सेलेक्ट करना है, एक रुपया से लिमिट करना है और इसे इंटर करना है। उसके बाद C G S T S G S T का लेज़र चाहिए था, जो कि लेज़र मैंने यहाँ पे C G S T S G S T का नहीं बनाया है, तो हम यहीं से ऑल्ट सी करके बना लेंगे। तो ऑल्ट और सी बटन प्रेस करना है और बनाना है सी जी एस टी। इंटर करेंगे, अंडर डालेंगे ड्यूटीज एंड टैक्सेज में, यहाँ से जी एस टी सेलेक्ट करेंगे, सी है तो सेंट्रल, परसेंटेज सिक्स और इंटर करके एक्सेप्ट। यहाँ पे ऑटोमेटिक आ जाएगा। फिर यहाँ इंटर करने के बाद जब कर्सर यहाँ आएगा तो ऑल्ट और C S G S T, duties and taxes G S T, S है तो state tax, percentage six, rounding method not applicable और इसे हम इंटर कर लेंगे। तो इतना वर्क आपको कर लेना है, फिर इंटर करके इसे एक्सेप्ट कर देना है। अब इसी जगह पे परचेज को हटा करके सेल्स को सेलेक्ट करना है, तो सेल्स यहाँ पे आपको मिल जाएगा ये वाला, इंटर करना है, सेम वर्क इंटर करके आगे बढ़ना है और यहाँ पे लिखना है आपको नेम ऑफ क्लास में round off, enter, end of list, end of list, sales, ये ऑटोमेटिक आ जाएगा। यहाँ पे सेलेक्ट करना है आपको राउंड ऑफ को as total amount rounding, enter, यहाँ पे नॉर्मल राउंडिंग लिमिट एक रुपया से और इंटर करेंगे। उसके बाद सी जी एस टी, तब एस जी एस टी और इंटर करके एक्सेप्ट। तो ये सेल्स और परचेज के वाउचर में मैंने डिज़ाइन चेंज कर लिया। अब एस्केप से बैक जाना है। आसानी से इतना वर्क जब कर लेंगे आप तो आपका काम बहुत आसान हो जाएगा हमेशा के लिए। अब आपको सिर्फ काम इतना करना है कि अकाउंटिंग वाउचर में जाना है, अगर परचेज करना हो तो परचेज बटन पे क्लिक करना है, नेम ऑफ क्लास में राउंड ऑफ को सेलेक्ट कर लेना है, सप्लायर्स invoice नंबर आपको डाल लेना है, डेट आपको डाल लेना है, पार्टी नेम हम अजय बनाए थे तो अजय को सेलेक्ट कर लेंगे, इंटर करेंगे। अजय के पास जीएसटी नंबर वगैरह है तो हम यहाँ पे पुट करके इंटर कर देंगे।
इंटर करने के बाद देखिए सारे चीज़ ऑटोमेटिक रेडी है। हम कीबोर्ड डाल रहे हैं, इंटर करेंगे, बस क्वांटिटी डालेंगे, इंटर करेंगे, ऑटोमेटिक रेट सब कुछ आ जाएगा आपका कि रेट कितना है, तो आठ सौ आठ रुपये ऑटोमेटिक लेगा। आपको रेट याद करने की भी ज़रूरत नहीं है, बस सिर्फ डालिए, ऑटोमेटिक सारे वर्क एक्सेप्टेड। बस क्वांटिटी डालिए टू जीरो टू, ऑटोमेटिक सब कुछ एक्सेप्टेड, जिसमें round off, C G S T, S G S T सब कट करके टैक्सेशन वगैरह का काम हो चुका है। आप इंटर करके बस आपको सिर्फ यहाँ पे रेट क्वांटिटी चेंज करने, मान लीजिए कोई दो सौ एक पीस ले रहा है तो दो सौ एक पीस डाले, इंटर करें, ऑटोमेटिक सब कुछ सेटिंग है, सारे चीज़ ऑटोमेटिक हो जाएंगे। एक्सेप्ट कर लेंगे, परचेज का काम हो जाएगा। सेल्स करना है तो सेल्स बटन पे क्लिक करेंगे, राउंड ऑफ को सेलेक्ट करेंगे टाइप ऑफ क्लास में, और यहाँ पे रेफरेंस नंबर डालेंगे जो मेरा रसीद नंबर होगा। पार्टी नेम हमने बना रखा है तो पार्टी नेम डालेंगे, नहीं तो अल्ट सी करके बना लेंगे, नहीं तो कैश डाल लेंगे, कोई भी काम कर लेंगे हम यहाँ पे। अगर आ, इनके पास जीएसटी नंबर है तो डालिए, नहीं है तो आप इंटर कर लीजिए और यहाँ पे आप नेम ऑफ प्रोडक्ट डालिए, बस क्वांटिटी डालिए कि कोई कितना यहाँ से परचेज कर रहा है, ऑटोमेटिक सारे चीज़ आ जाएंगे, ठीक है। इसमें पॉइंट में अमाउंट नहीं बने हैं इसलिए अमाउंट नहीं आ रहा है। हम यहाँ पे कर लेते हैं एक सौ उन्नीस पीस इंटर, तो पॉइंट में जब अमाउंट बनेंगे तभी राउंड ऑफ का वर्क होगा, अदरवाइज नहीं होगा। बाद बाकी C G S T, S G S T automatic calculate करेंगे और इसे हम इंटर करके एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये होता है परचेज और सेल्स की ट्रांजैक्शन। जब भी आपकी करनी हो बस यहाँ पे आप पार्टी का नाम डालें या तो कैश डालें, कैश डाल करके देखते हैं लेता है कि नहीं, इंटर करेंगे, कीबोर्ड सेलेक्ट करते हैं, आ, तीन पीस लेते हैं, इंटर करते हैं तो ऑटोमेटिक सारी चीज़ आ गई, इंटर करके एक्सेप्ट कर लेंगे। तो इस तरह से देखिए अगर आप अब बिलिंग करेंगे तो आपको कितना आसान हो गया। नेम ऑफ प्रोडक्ट और सिर्फ क्वांटिटी डालनी है आपको, बाद बाकी कुछ भी नहीं डालना है, सब कुछ ऑटोमेटिक लेगा। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिए और घर बैठे कंप्यूटर सीखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।